नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्तर मीलम शर्मा, इस वीडियो में हम दिस्कस करेंगे की सुमोल 650 टैबलेट का उप्योग किन कंडीशन्स में किया जाता है, सुमोल 650 टैबलेट को कैसे लेना चाहिए, और सुमोल टैबलेट की वज़से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं, और यह भी डिस्कस करेंगे की सुमोल टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए, सुमोल एक ब्रैंड नेम है, सुमोल टैबलेट के अंदर सौल कंपोजिशन पेरा सिटामोल 650 mg होता है, सुमोल टैबलेट का उप्योग दर्ब और बुखार को कम करने के लिए किया जाता है, सुमोल टैबलेट का उप्योग बुखार होने पर, शरीर की मासपेशियों में दर्ध होने पर, सिरदर्ध होने पर, दातों में दर्ध होने पर, कमर के दर्ध, कान के दर्ध और गले के दर्ध आधी कंडीशन्स में सुमोल टैबलेट का उप्योग किया जाता है. बहिलाओं में मासिक धर्म के दोरान भी दर्द से राहत पाने के लिए सुमोल टैबलेट का उपयोग किया जाता है इसके अलावा सर्दी जुकाम के लक्षणों से राहत पाने के लिए भी सुमोल टैबलेट का उपयोग किया जाता है Side Effects की बात करें तो वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में सुमोल टैबलेट की वज़े से कोई Side Effects नहीं होते हैं सुमोल टैबलेट दर्द और बुखार की एक सुरक्षित दवा है और ज्यादातर व्यक्तियों में सुमोल टैबलेट की वज़ज से कोई side effects नहीं होते हैं लेकिन ज्यादा डोज में सुमोल टैबलेट को लेने की वज़ज से liver damage हो सकता है इसलिए आपको सुमोल टैबलेट को आपके डॉक्टर द्वारा बताई गई डोज में ही लेना चाहिए। एलर्जिक रियेक्शन किसी को भी और किसी भी दवासे हो सकता है। यदि आपको सुमोल टैबलेट को लेने के बाद सांस लेने में दिक्कत, मोगले होटो या तवचा पर सूजन, वचा पर खुजली, वचा पर रैशिस या सुमोल टैबलेट को लेने के बाद एकदम से बुखार होता है। तो आपको तुरंत ही डॉक्टर से परामर्ष लेना चाहिए, क्योंकि ये लक्षण allergic reaction के हो सकते हैं, और allergic reaction होने पर तुरंत medical treatment की आवर्शक्ता होती है. अब हम discuss करेंगे कि सुमोल टैबलेट को कैसे लेना recommended होता है. सुमोल टैबलेट को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है, और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है. आमतोर पर 12 साल से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्टर सुमोल 650 mg टैबलेट को दिन हैं. सुमोल टैबलेट की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है. इसलिए आपको सुमोल टैबलेट को आपके डॉक्टर द्वारा बताई गई डोज में ही लेना चाहिए. दोस्तों, अगर आप को वीडियो पसंद आ रहा है. तो कृप्या वीडियो को लाइक करना वा चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले. अब हम डिसकस करेंगे की सुमोल टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए. अगर किसी व्यक्ति को किड्नी या लिवर की कोई बीमारी ह तो ऐसे व्यक्तियों को इसके बारे में डौक्टर को बताना चाहिए. क्योंकि लिवर और किड्नी की बीमारी से फीरित व्यक्तियों में शुमोल टैबलेट की डोज घटानी पढ़ सकती है. डौक्तर की सला के बिना लगातार तीन दिन से अधिक सुमोल टैबलेट को लेना रिक्मेंडेद नहीं है, क्योंकि सुमोल टैबलेट के साथ शराब का सेवन करने की वजह से लिवर डेमेज होने का जोखिम अधिक हो जाता है 12 साल से कम उम्र के बच्चों के लिए सुमोल 650 MG टैबलेट को लेना recommended नहीं होता है। सुमोल टैबलेट प्रेगनेंट महिलाओं और गर्ब में पल रहे बच्चे को कोई नुकसान नहीं पहुचाती है। और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए भी सुमोल टैबलेट का सेवन करना सुरक्षित है। इसलिए जरुरत पढ़ने पर डॉक्तर प्रेगनेंट महिलाओं और स्तन्पान करा रही महिलाओं को कम समय के लिए और कम डोज में सुमोल टैबलेट को लेने की सला दे सकते हैं। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका सुमोल टैबलेट से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं।